नमस्कार, मैं एनटीआर, आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल NTR Maths पे स्वागत करता हूं। इसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने क्लास टेन का चैप्टर नंबर 5.3 का 11 नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिया था और अभी हम लोग क्या करेंगे, 12 नंबर क्वेश्चन से करना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन लगा लीजिए 12 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन में ऐसा कुछ कह रखा है कि ऐसे प्रथम 40 पॉजिटिव पूर्णांक यानी कि पॉजिटिव इंटीजर्स के बारे में आपको बताना है जो 6 से डिविजिबल है। क्या है, 6 का मल्टीपल हो या 6 से डिविजिबल हो, उसका सम निकाल कर बताना है। ठीक है, तो सबसे पहले आप ये बताओ, क्वेश्चन नंबर लगा लो यहाँ पर ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 12। और आप ये सोचो कि सबसे पहला जो नंबर होगा आपका जो 6 से डिविजिबल होगा कौन सा नंबर होगा। ठीक है, कौन सा नंबर होगा, तो आप कहोगे सर 6 नंबर होगा। जो स्टार्टिंग का है वो आपका 6 होगा, इसके बाद 12 होगा, उसके बाद 18 हो जाएगा और इस तरह से कितना जाएगा, ये आपका 40 पदों तक जाना है। ठीक है, यानी कि फोर्टीन फोर्टी टर्म तक चलना है आपको इस तरह से लिखते हुए। अब इस सबको क्या करना है, सम करना है, जोड़ना है आपको। जोड़िएगा क्या लिखिएगा, जोड़ने के लिए आपको फॉर्मूला पता है, मैं आपका फिर से लिख देता हूँ। जोड़ने की फॉर्मूला क्या होता है, एस एन इक्वल टू होता है आपका N by two, two A plus में एन माइनस वन इंटू में डी, ये होता है आपका फॉर्मूला। ठीक है, अब इसके अकॉर्डिंग बताओ कि ए का मान जो होता है प्रथम पद यानी फर्स्ट टर्म, ये क्या होगा, सिक्स होगा। डिफरेंस कितना का होगा, अगर छः का मल्टीपल है तो बारह में से छः को घटाओगे छः ही आएगा। इनका मान कितना रखना है, चालीस टर्म तक चलना है तो इनका मान कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। इतना डिटेल आपको दे रखा है और तो कुछ नहीं दे रखा ना, बस आपको क्या करना है, जोड़ देना है। जोड़ दीजिए, सिंपल सा फॉर्मूला लगेगा, एस एन इक्वल टू यानी कि एन फोर्टी रख दो यहाँ पे, फिर से फोर्टी बाई टू लिख दो, पहले फॉर्मूला लिख दो यहाँ पर भी, N by two two A plus N minus one into में डी हो जाएगा ये आपका। अब एन के लिए क्या रखोगे, फोर्टी, तो आपका फोर्टी बट टू, ये टू गुने ए के लिए कितना करोगे छः प्लस में ये आपका फोर्टी माइनस वन और डी के लिए कितना है सिक्स। ठीक है, सबको कैलकुलेट करो, ये आपका कटेगा दो बार में बीस जाएगा यानी बीस, और यहाँ पे आपका आएगा बारह प्लस में उनचालीस गुने सिक्स। ठीक है, गुना कर दीजिए, ये बीस का बीस रहेगा, ये बारह का बारह, गुना करोगे नौ सौ का चौवन के चार, हासिल गया पाँच, छतरी अठारह, अठारह और पाँच होता है तेईस। तेईस को क्या करो, बारह से जोड़ दो, ये जोड़ोगे कितना आएगा, चार दो छः सिक्स, ये आपका आ गया चार और ये आपका दो। दो सौ छियालीस में क्या करना है आपको, बीस से गुना करना है। बीस से गुना करने का मतलब एक जीरो से चिपका दो, ये दो गया, नौ गया और ये चार गया, चार हज़ार नौ सौ बीस आ गया। कितना आ गया बच्चों, चार हज़ार नौ सौ बीस पूरे कैलकुलेशन के बाद आपको मिल जाएगा। ठीक है, आंसर मिला लीजिएगा आप लोग सब लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े, लिख लिए होगा आप लोग, इसको मिटा दूं मैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बुक का पेज पलटिए और उसमें नेक्स्ट क्वेश्चन खोजिए। तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रखा है। तेरह नंबर क्वेश्चन में ये कह रखा है आपसे कि आठ के प्रथम पंद्रह गुणजों का योग। अब आठ के प्रथम पंद्रह मतलब ये हुआ कि वैसा नंबर जो आठ का मल्टीपल हो जिसमें आप आठ से गुना कर रखे हो और स्टार्टिंग से, प्रथम का मतलब क्या हुआ, स्टार्टिंग से करना है, यानी कि फर्स्ट हो गया आपका एट, सेकंड हो जाएगा आपका सिक्सटीन, इस तरह से फोर्टीन और इस तरह से कंटिन्यू कहाँ तक चलना है, पंद्रह पदों तक चलना है, यानी फिफ्टीन टर्म तक। सबको क्या करना है, निकाल देना है इतना पदों का योग। ठीक है, अब लगाना क्या है, यही फॉर्मूला लगाना है आपको। अब ए का मान क्या दे रखा होगा, ए का मान जो फैला होता है वही आपका एट होता है। डिफरेंस क्या होगा, मल्टी <coughs> सॉरी ये आपका सिक्सटीन माइनस एट हो जाएगा, कितना हो जाएगा एट, और एन का मान कितना है पंद्रह का पंद्रह। निकालो फॉर्मूला से, फॉर्मूला आपको पता ही है, N by two equal to क्या होता है, टू ए प्लस में एन माइनस वन इंटू में डी कर लेते हो आप। अब एन बटे टू का मतलब कितना, ये आपका पंद्रह बटे दो करोगे, दो गुने ए का मतलब कितना आठ, यहाँ पे क्या करोगे पंद्रह माइनस वन कर दोगे और डिफरेंस के लिए डी का मान कितना है आठ। ये आपका पंद्रह बटे दो गया, आठ दूनी सोलह और ये चौदह गुने आठ कर दो यहाँ पे। ठीक है, कितना आ गया आपका ये पंद्रह बटे दो, ये आपका सोलह प्लस में इन दोनों को गुना जोड़ोगे, गुना करोगे एक सौ बारह आ जाएगा ना। और फाइनली क्या करो, जोड़ दो, जोड़ोगे बताओ कितना आएगा, एक सौ बारह में सोलह जोड़ोगे एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस ये कटेगा कितना बार में, सिक्सटी फोर टाइम में, सिक्सटी फोर टाइम का मतलब नौ सौ साठ हो जाएगा ना, बत्तीस तीस छियानवे। ठीक है, नौ सौ साठ आ गया। जोड़ने के बाद कितना गया नौ सौ साठ। क्या किया मैंने इसको जोड़ दिया और दो से डिवाइड लगा के पंद्रह से गुना कर दिया, गुना करिएगा आपको इतना ही आएगा, नौ सौ साठ आ गया पूरा योग। आंसर मिला लीजिएगा, नौ सौ साठ है क्या, ठीक है, इसका नौ सौ साठ हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, <clears throat> मिटा दे इसको। चलिए, ये आपका तेरह नंबर क्वेश्चन था। अब इसके आगे का क्वेश्चन देखते हैं, fourteen number. Fourteen number question पढ़िएगा, इसमें क्या दे रखा है। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में ये कह रखा है आपसे कि जीरो और पचास के बीच विषम संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। जीरो और पचास के बीच कितने विषम संख्याएं होंगे बताइए यहाँ पे कि जीरो और पचास के बीच चलोगे आप तो ये रहा आपका जीरो और ये रहा आपका पचास, और इन दोनों के बीच में जो विषम संख्याएं होंगी क्या होंगी, विषम संख्याएं यानी कि ओड नंबर, विषम संख्या है तो वो आपका एक से स्टार्ट होगा, है ना। विषम संख्या वैसी संख्या को कहते हैं जो आपका दो से नहीं कटता है। दो से कौन कौन सी संख्या नहीं कटेगी, एक नहीं कटेगा, इसके बाद तीन, पाँच, सात, ऐसे करते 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 कहाँ तक आएगा, ये आपका फोर्टी नाइन तक चलेगा, ठीक है। यही हो गया। अब इस सीक्वेंस में आपको क्या क्या जानकारी मिल गई वो आप देख लो। फर्स्ट जानकारी तो ये मिली कि फर्स्ट टर्म इसका क्या है, एक है। डिफरेंस कितना का होगा, तीन में से एक घटाओगे दो का हो जाएगा। लास्ट टर्म क्या हो गया आपके पास, लास्ट टर्म को बोलते हैं हम लोग ना ए एन, ये हो गया आपका उनचास। इतना आ गया आपका जानकारी। अब इस जानकारी की मदद से आप निकाल सकते हो क्या कि इसका पूरा टर्म कितना है, इनका वैल्यू निकाल सकते हो आप चाहो तो। वो कैसे निकालोगे, अगर ए एन का मान दे रखा है आपका फोर्टी नाइन, तो आप पता है कि ए एन का फार्मूला क्या लगाते हो, ए प्लस में N minus one into D लगाते हो, फोर्टी नाइन। अब ए का मान आपको पता है कि यहाँ पे एक रखना है तो एक रख लो, एन माइनस वन का एन माइनस वन ही रहने वाला आपका, और डिफरेंस दो का है तो दो बराबर में फोर्टी नाइन। एक जो है घटेगा इधर तो एन माइनस टू गुने दो इक्वल टू फोर्टी एट हो जाएगा। एक को क्या किया मैंने घटा दिया, फोर्टी नाइन से क्या किया मैंने एक को घटा दिया, फोर्टी एट आ गया। अब ये दो से कटेगा चौबीस बार में, N minus one equal to चौबीस, इसका मतलब आ गया एन का मान कितना, ये एक जाकर उधर जुड़ जाएगा तो आपका हो जाएगा पच्चीस। एन का मान कितना आ गया पच्चीस। आपको मैंने पहले ही बताया था कि सम ऑफ ओड नंबर, यानी कि ओड नंबर को आपको जोड़ना है और उसके टर्म्स के बारे में आपको पता है कि कितने टर्म है, तो क्या करो उसका सिर्फ स्क्वायर कर दो। तो आप चाहो तो ऐसे कर लो डायरेक्टली, पच्चीस का स्क्वायर क्या हो जाएगा छः सौ पच्चीस आंसर, और नहीं तो आप चाहो तो उस फॉर्मूला से भी बना सकते हो कि S N equal to N का मान कितना रखना है पच्चीस, तो मैं यहाँ पर पच्चीस रख दूँ एक ही बार में, ये आपका पच्चीस बटे दो हो जाएगा। टू ए, ए का मान कितना होता है आपका एक, क्योंकि फार्मूला के अकॉर्डिंग मैं रख रहा हूँ यहाँ पे, दोबारा फार्मूला में नहीं लिखा है, और पच्चीस माइनस एक तो चौबीस, और डिफरेंस कितना का रहेगा दो का रहेगा, तो गुना दो कर दीजिए। बस इसको सॉल्व करो, पच्चीस बटे दो, ये आपका आएगा दो में गुना करो एक से दो, ये आपका चौबीस और गुना फिर से दो, ठीक है। तो ये पच्चीस बटा दो गुना दो और ये हो जाएगा आपका चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस दो पचास में एक ही बार में कर दे रहा हूँ, ठीक है। ये आपका कटेगा पच्चीस बार में, फाइनली कितना आ गया पच्चीस गुने पच्चीस ही आ गया, और पच्चीस गुना पच्चीस का मतलब कितना होता है छः सौ पच्चीस होता है। बस ऐसे निकाल सकते हो आप आसानी से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, इसमें मिटा दे रहा हूँ।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िएगा, बड़ा अच्छा क्वेश्चन दे रखा है क्या कि कोई कंपनी है, निर्माण काम से संबंधित ठेके के लिए है, एक निश्चित तिथि के कार्य करने को विलंब से पूरा करने पर क्या करता है, जुर्माना लगा देता है। यानी कोई काम करने का कॉन्ट्रैक्ट लिया गया है और कॉन्ट्रैक्ट को अगर टाइम पर पूरा नहीं किया जाएगा तो क्या होगा, उस पर पनिशमेंट मिलेगा। पनिशमेंट के तौर पर क्या है, जुर्माना दे रहा है। और जुर्माना के लिए ऊपर क्या दे रखा है कि पहला दिन अगर काम, यानी कि जिस टाइम में आपको काम करना था, जिस टाइम पीरियड में, उससे अगर आप एक दिन एक्स्ट्रा जाते हो तो आपको दो सौ रुपये का चार्ज होता है कि आपको दो सौ रुपया पेनाल्टी चार्ज आपको भरना पड़ेगा। अगर दो दिन लेट होता है तो पहला दिन दो सौ था, एक दिन और अगर आप लेट करते हो तो पचास रुपये बढ़ा के यानी ढाई सौ, और तीसरे दिन फिर से पचास रुपये बढ़ा के ढाई सौ के बदला में क्या होगा, तीन सौ। यानी कि फर्स्ट दिन आपने लेट किया, यानी आपके काम करने का जो टारगेट था उस डेट से अगर आपने एक दिन लेट किया तो दो सौ रुपये चार्ज करता है आपको। अगर दो दिन लेट हुआ, ठीक है, तो आपको पचास रुपये बढ़ा के ढाई सौ, और अगर तीन दिन लेट करते हो तो आपको तीन सौ रुपया ऐसे पेनाल्टी चार्ज बढ़ाते हुए चलेगा, ठीक है। तो आपसे कहा है क्या कि अगर इस तरह से कंटिन्यू बढ़ते चला बढ़ते चला बढ़ते चला, पचास पचास रुपये एक्स्ट्रा चलते चला, और वो ठेकेदार जो है तीस दिन तक काम को विलम्ब करता है, ठीक है, किसी कारण से क्या हुआ, काम जितना टाइम में पूरा करना था उससे तीस दिन एक्स्ट्रा टाइम लगा के वो काम को पूरा कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि कंटिन्यू कहाँ तक चलेगा, तीस दिन तक चलेगा, ठीक है, इतना दिनों तक विलम्ब होते चलेगा। तो पैसा भी क्या होगा इसका, ऐसे ऐसे बढ़ते हुए चलेगा। यानी कि इस डिटेल से हमें क्या क्या प्राप्त हो गया, आप उसको लिख लो एक बार। एक तो प्राप्त हो गया हमें क्या कि फर्स्ट टर्म कितना हो गया आपका दो सौ, कॉमन डिफरेंस क्या हो गया, इस वाले में घटा दोगे पचास रुपया, दे भी रखा है पचास पचास रुपया बढ़ा रहा है वो आपका। कितने दिनों तक चल रहा है तो तीस दिनों तक, ये आपका एन का वैल्यू हो जाएगा तीस दिन, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि पूरे पैसा को जोड़ देना है कि आखिर कितना उसको एक्स्ट्रा चार्ज करना पड़ेगा अगर काम को लेट से करता है तो। फॉर्मूला लगा दीजिएगा S N N by two, two A plus N minus one into D होता है फॉर्मूला। एन बटे टू का मतलब कितना हुआ, ये आपका तीस बटे दो जाएगा, टू गुना ए का मान कितना हो गया दो सौ, तो दो सौ रख दोगे यहाँ पे, प्लस में एन का मान फिर से तीस माइनस का वन रहेगा आपका, और डी का मान कितना हो गया पचास। बस इसी को सॉल्व कर लो, ये आपका कटेगा पंद्रह बार में, पंद्रह लिख दोगे यहाँ पे, आप यहाँ पे लिख सकते हो पंद्रह, ये आपका हो जाएगा चार सौ, इन दोनों का गुना करोगे तो प्लस उनतीस गुने पाँच और एक जीरो चिपका दीजिए, ये पंद्रह का पंद्रह ही रहने वाला आपका, ये आपका चार सौ का चार सौ भी रहेगा, और उनतीस पच्चीस कितना होता है एक सौ पैंतालीस, और जीरो आप चिपका दो, ये पंद्रह गुना इन दोनों को जोड़ोगे अठारह सौ पचास आ जाएगा, और अठारह सौ पचास को गुना कर लीजिए आप, ठीक है, अठारह सौ पचास को क्या करो गुना कर दो, गुना करने के बाद कितना आएगा वही आपका आंसर होगा।
गुना कीजिएगा आपका आएगा सत्ताईस पचहत्तर जीरो, सत्ताईस पचहत्तर और एक जीरो चिपका दो। ये आपका फाइनली इतना रुपया पेनाल्टी चार्ज देना पड़ेगा उसको। ये ठेकेदार को क्या करना पड़ेगा, जुर्माना के रूप में सत्ताईस हज़ार सात सौ पचास रुपये देना पड़ेगा। ठीक है, तो आशा करता हूँ मैं आपको समझा पाया हूँ। मिलते फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and see you, bye.